Hello dear student, good morning. मैं प्रभात सर। डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग का जो नेक्स्ट टॉपिक है वो ईवीएस है, चैप्टर नंबर सेवन, जो कि हम लोगों ने कल इस चैप्टर्स का आधा पोर्शंस देखे थे, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं इसके नेक्स्ट में आवर फेस्टिवल का नेक्स्ट जो टॉपिक है चिल्ड्रंस डे है, ठीक है। इसमें डिफरेंट डिफरेंट इंडियाज़ के uh, ये फेस्टिवल्स वगैरह हम लोग uh, पढ़ रहे थे। तो आइए देखिए चिल्ड्रंस डे के बारे में पढ़ते हैं कि जैसा कि आप लोग जानते हैं कि चिल्ड्रंस डे हम लोग हर एक वर्ष की भांति मनाते हुए आते हैं, ठीक है। Pandit Jawaharlal Nehru was the first prime minister of India. उस समय इंडिया के जो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। चिल्ड्रन कॉल्ड हिम उनको चाचा नेहरू। चिल्ड्रन उनको प्यार से चाचा नेहरू बुलाते थे। He loved children very much. बच्चों उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। In India fourteen November his birthday is celebrated as children's day. Bharat में, पूरे भारतवर्ष में चौदह नवंबर उनके जन्मदिन के रूप में चिल्ड्रन डे मनाया जाता है। On this day a lot of activities are held for children. मतलब उस दिन क्या क्या कराया जाता है कि बच्चों से डिफरेंट डिफरेंट उनके स्किल्स और एक्टिविटीज़ कराई जाती है जो बच्चों के अंदर टैलेंट होते हैं। ओके डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग के स्कूल में भी सब कराए जाते हैं चिल्ड्रन डे। चलिए आइए देखते हैं teachers day. In India five September is celebrated as teachers day. In पूरे भारतवर्ष में पाँच सितंबर के दिन टीचर्स डे मनाया जाता है। It is the birthday of doctor Sarvepalli Radhakrishnan. उस दिन क्या है, किसका बर्थडे? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्मदिन है। Doctor Radhakrishnan the second president of India on that time, अपने समय का राधाकृष्णन ये सेकेंड प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे। वाज ए ग्रेट स्कॉलर, और ये क्या थे, एक ग्रेट स्कॉलर भी थे। He understood that India could progress only if everyone in the country is educated. Students express their love and respect for their teachers on he, on this day by giving them flowers and cards. मतलब इसमें ये बताया है कि ही अंडरस्टूड दैट, जैसा कि समझा जाता है कि India could progress only if, Bharat जो हमारा प्रोग्रेस कर सकता है यदि और केवल यदि, इफ़ एवरी वन, सभी लोग in the country is educated, सभी लोग क्या होंगे हमारे कंट्री में एजुकेटेड रहेंगे तो हमारा जो इंडिया है वो प्रोग्रेस करेगा। स्टूडेंट्स एक्सप्रेस देयर लव, और स्टूडेंट्स क्या करेंगे, अपने लव को जाहिर करेंगे, अपने प्यार को जाहिर करेंगे, एंड रिस्पेक्ट, और दूस-, एक दूसरे को रिस्पेक्ट के नज़रिए से आ, देखेंगे। For their teachers on this day by giving them flowers and cards. उनको कुछ फ्लावर्स एंड कार्ड्स और कुछ गिफ्ट्स वगैरह देकर उनको क्या करें, सम्मानित कर, करेंगे। The government of India also present awards to teachers who have dedicated their lives to the education of India. मतलब ये कह रहा है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, इंडिया गवर्नमेंट वो, अ, ये, ये भी, अ, अ, प्रेजेंट अवार्ड क्या करता है कि पूरे भारतवर्ष से टीचर्स को, डेडिकेटेड टीचर्स को क्या करती है कि अवार्ड्स डिस्ट्रीब्यूट करती है। ओके, अब रिलीजियस फेस्टिवल के बारे में देखते हैं। India is land of different religions. Okay, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इंडिया जो है हमारा ये land of different different religions होते हैं। Different religious festivals are celebrated by the people of different religions. हमारे भारत देश में जैसा कि जानते हैं कि India is diversity country. India एक भारत, भारत जो है हमारा विविधता का देश है, ठीक है। तो इस विविधता के देश होने के क्रम में different different religious, different different peoples, different different activities सब परफॉर्म किए जाते हैं। Let us learn about some important religious festival. जैसे कि दशहरा के बारे में देखते हैं। Dussehra marks the victory of good evil. It is celebrated to honour Lord Rama's victory over Ravana Ravan. Dussehra जो है marks the victory of good over evil, मतलब कि एक सत्य पर जीत की आ, आ, ये दशहरा मनाया जाता है। It is celebrated to honour Lord Rama's victory over Ravana. Dussehra is celebrated for ten days. जो दशहरा जो बेसिकली जो मनाए जाते हैं वो दस दिन के लिए, दस दिन का मनाया जाता है। ड्यूरिंग दिस डे, इस दिन Ramlila the story of Lord Rama is in enacted. मतलब इस दिन क्या किया जाता है, रामलीला से, राम से रिलेटेड, लॉर्ड राम से रिलेटेड रामलीला वगैरह कराकर एक दूसरे को अच्छे संदेश दिया जाता है। ऑन द टेंथ डे, दसवें दिन, effigies of Ravana Meghnada and Kumbhakarna are burnt. उस दिन क्या किया जाता है कि रावण, रावण के द्वारा मे, मे, Meghnada and Kumbhakarna are burnt, Kumbhakarna और मेघदूत का आ, किल किया जाता है। In West Bengal Dussehra is celebrated as Durga Puja. West Bengal में जो दशहरा होता है वो दुर्गा पूजा के रूप में मनाया जाता है। People worship idols of goddess Durga on the last day. These idols are taken out in huge processions and then they are immersed in the holy water. Okay, चलिए आइए देखते हैं दिवाली के बारे में। Diwali is called the festival of light. It comes twenty days after Dussehra. Diwali marks the return of Lord Rama. जैसा कि हम लोग जानते हैं कि दिवाली जो मनाया जाता है फेस्टिवल ऑफ लाइट्स का, का कलर होता है। It comes twenty days after Dussehra. ये दशहरा के बीस दिन के बाद आता है। Diwali marks the return of Lord Rama at Ayodhya after fourteen years in exile. जब जब राम चौदह वर्ष के वनवास काटकर अयोध्या जब वापस लौटे थे तो उसी क्रम में हम लोग क्या मनाते हैं कि दिवाली मनाते हैं। On Diwali people decorate their houses with lights, clay lamps called diyas and candles. Okay, colourful rangoli is made at the entrance of the house. Okay, अब ईद के बारे में देखते हैं। ईद और Eid ul Fitr is an important festival of the Muslim. Eid और ईद उल फितर जो है ये, ये मुस्लिम का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल माना जाता है। It comes after the holy month of Ramzan. ये होली मंथ रमज़ान के महीने में आता है। The Muslim keeps fast during this month. इस दिन मुस्लिम में क्या करते हैं कि रोज़ा रखते हैं, फास्टिंग करते हैं। On Eid people wear new dresses. और ईद के दिन पीपल जो लोग होते हैं नए ड्रेसेस पहनकर एक दूसरे से गले मिलते हैं, मस्जिद जाते हैं, अपने दरगाह में जाते हैं। They embrace each other saying Eid Mubarak. और एक दूसरे को ईद मुबारक कहकर खुशियाँ बांटते हैं। Okay, food money and clothes are distributed among the poor. और फूड मनी क्लोथ्स ये पुअर लोगों के बीच में ये बांटा जाता है। A special sweet dish called sevai is prepared on Eid. एक स्पेशल स्वीट डिश बनाया जाता है जो कि सेवई कहा जाता है। Children get Eidi money from their elders. Okay, तो ये, आ, ये आ, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है। ओके, तो हम इतना ही तक वो करेंगे। एक चैप्टर एक वीडियो हमारा और आएगा जो कि उसमें सब सारा चीज़ ओवर हो जाएगा। Okay, thank you.